ये है history chapter 4 partition of Bengal का लेक्चर थर्ड। इसमें हम देखते हैं क्या इम्पैक्ट पड़ा है और बाद में नेशनलिस्ट को कैसे स्प्रेड किया गया। ठीक है, पहला देखते हैं स्प्रेड नेशनलिस्ट, मतलब जो नेशनलिस्ट मूवमेंट था, स्वदेशी मूवमेंट हुआ, बॉयकॉट हुआ, ये और जगहों पर कैसे फैला वो देखते हैं। लोकमान्य तिलक, लोकमान्य तिलक पूना और बॉम्बे में स्प्रेड किए हैं नेशनलिस्ट को। ठीक है, नेशनलिस्ट मूवमेंट को कहाँ पर स्प्रेड किए? पूना और बॉम्बे में। साथ में स्वदेशी मूवमेंट भी यहाँ पर स्प्रेड किए। ठीक है, लोकमान्य तिलक ने bonfire in Pune, bonfire की कहाँ पर? पुणे में। बोन फायर मतलब है कि जितनी भी फॉर, जितने भी फॉरेनर गुड्स हैं, जितने भी विदेशी सामान थे, उसे क्या करना है? जला देना है। ठीक है, वो चाहे कपड़े हों या जो भी मतलब सामान था फॉरेनर का, ब्रिटिशर का, उसे क्या करना है? उसे जला देना है। ये यही क्या है? बोन फायर है जो पुणे में किए कौन? लोकमान्य तिलक। और लोकमान्य तिलक फाउंडेड स्वदेशी वस्तु प्रचारिणी सभा। क्या? स्वदेशी वस्तु प्रचारिणी सभा। इसमें क्या किए कि जो भी स्वदेशी वस्तुएं हैं, मीन जो स्वदेशी गुड्स हैं, ऐसे गुड्स जो हमारी कंट्री में बन रहे हैं, उसको क्या करना है? प्रचार करना है, मीन्स उसको स्प्रेड करना है। ठीक है, स्वदेशी मूवमेंट के बारे में कंट्री में जितने लोग हैं कोने तो कोने तक उस बात को पता चले। ठीक है, लोग समझे और स्वदेशी को अपनाएं। ये, ये सभा बनाई गई थी। कौन बनाए हैं? लोकमान्य तिलक। और Bombay mill owner to sell dhoti. Lokmanya Tilak request किए किनसे? बॉम्बे मिल के, जो बॉम्बे में मिल थी उसके ओनर से। किस लिए? धोती को बनाने के लिए, कि धोती बनाए और उसे बेचे एक मॉडरेट रेट में, मीन्स बहुत ज़्यादा महंगे रेट में ना बेचे, उस रेट में बेचे कि ज़्यादातर लोग उसको खरीद सकें। ठीक है, बॉम्बे मिल के ओनर से रिक्वेस्ट की किस लिए? धोती के लिए, कि धोती को बनाएं और उसे बेचें। समझ में आया ये क्या है? लोकमान्य तिलक के बारे में पढ़े। कहाँ पर? पूना और बॉम्बे में इन्होंने नेशनलिस्ट मूवमेंट को स्प्रेड किया। नेक्स्ट आते हैं अजीत सिंह और लाला लाजपत राय। अजीत सिंह और लाला लाजपत राय पंजाब में स्प्रेड किए, नेशनलिस्ट मूवमेंट के बारे में वहाँ के लोगों को बताएं, और, और भी जो पार्ट्स थे नॉर्थ इंडिया में वहाँ पर स्प्रेड किए। नेक्स्ट है चिदम्बरम पिल्लई। चिदम्बरम पिल्लई मद्रास में नेशनलिस्ट मूवमेंट को स्प्रेड किए हैं और इन्होंने चिदम्बरम पिल्लई ने फाउंड किए क्या? स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी। कौन सी कंपनी? स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी। ठीक है, मतलब जो भी इनका मेन मोटिव था वो क्या था? स्वदेशी, कि हम जो भी चीज़ें यूज़ करें वो कैसी होनी चाहिए? स्वदेशी होनी चाहिए, मीन्स हमारे ही कंट्री में वो बनी होनी चाहिए, फॉरेनर गुड्स को यूज़ नहीं करना है। समझ में आया? ये क्या है? Spread of nationalist movement. इसे नोट करिए, हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है repressive measures of the British. Repressive measures मतलब ब्रिटिश ऐसा क्या किए हैं नेशनलिस्ट मूवमेंट को दबाने के लिए, उसको रोकने के लिए। ठीक है, Imprisonment and deportation of leaders. Imprisonment और डिपोर्टेशन किनका किए? लीडर्स का, मतलब जेल में भेज दिए। जो लीडर्स थे, जो नेशनलिस्ट मूवमेंट के लीडर थे, उन्हें क्या कर दिए? जेल में भेज दिए, जेल में बंद कर दिए, और डिपोर्टेशन और लीडर्स को देश से बाहर निकाल दिए। ठीक है, ये कह के कि क्या है, राजद्रोह है। ठीक है, ये कंट्री के ही खिलाफ, खिलाफ है, इस वजह से इन्हें कहाँ निकाल दिए? कंट्री से बाहर। ठीक है, कुछ लीडर्स को जेल में बंद कर दिए और कुछ लीडर्स को देश से बाहर निकाल दिए। ऐसा इसलिए किए क्योंकि जो नेशनलिस्ट मूवमेंट है उसके जो लीडर हैं वही लीड कर रहे हैं, जो भी लीडर हैं वही क्या कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं, वही नेशनलिस्ट मूवमेंट को और बढ़ावा दे रहे हैं। इस वजह से इन्हें जेल में बंद कर दिए और देश से बाहर निकाल दिए। नेक्स्ट है Tilak was 6 year imprisonment. जो तिलक थे उन्हें 6 साल के लिए जेल में बंद कर दिया गया। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने तिलक को 6 साल के लिए जेल में बंद कर दिए। क्यों बंद किए हैं? क्योंकि उन्होंने केसरी, केसरी क्या है, ये एक जर्नल था, मतलब न्यूज़पेपर था, जिसमें इन्होंने गवर्नमेंट के अगेंस्ट में कुछ चीज़ें लिख दी थी। ठीक है, गवर्नमेंट के खिलाफ केसरी न्यूज़पेपर में कुछ उनके अगेंस्ट में लिख दिए थे, इस वजह से इन्हें छः साल की जेल हो गई। फिर है 1907 से 1908 के बीच में नौ लीडर्स को जेल में बंद किए, जैसे अजीत सिंह हैं, लाला लाजपत राय हैं, चिदम्बरम पिल्लई, हर्ष हरि सर्वोत्तम राव, इन्हें अरेस्ट कर लिया गया। कब? 1907 से 1908 के बीच में। और भी जो मे, मेन लीडर्स थे उन्हीं को अरेस्ट किया गया। Banned processions and meetings, procession और मीटिंग्स को बैन किया गया। प्रोसेशन मतलब जैसे जुलूस निकालते हैं, एक रैली निकालते हैं, तो उसको बंद कर दिया गया, बैन कर दिए, और मीटिंग्स को भी बंद कर दी गई कि एक साथ मतलब कई लोगों, कई लोग को इकट्ठा मीटिंग में नहीं बुला सकते हैं। ठीक, मतलब मेन ये था कि मीटिंग करना ही नहीं है, मीटिंग को ही बैन कर दिए थे। ठीक है, जैसे मीटिंग कैसे होती थी, बहुत लोगों को इकट्ठा कर लेते थे, जो लीडर्स हैं उन लोगों को इकट्ठा करके उन्हें नेशनलिस्ट मूवमेंट के बारे में बताते थे, स्वदेशी के बारे में बताते थे, तो उस चीज़ को इन्होंने मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बंद करा दिया। और जो रैलियां निकलती थी उसे भी बंद करा दिए। Students were fined, expelled from school and colleges. और जो स्टूडेंट्स नेशनलिस्ट मूवमेंट में पार्टिसिपेट किए थे, नेशनलिस्ट मूवमेंट के में थे, उन्हें क्या कर दिया गया, उन स्टूडेंट से फ़ाइन लिए, ब्रिटिश गवर्नमेंट उन स्टूडेंट से फ़ाइन लिए और स्कूल और कॉलेजेस से भी बाहर निकाल दिया गया। ठीक है, उन्हें उनकी पूरी पढ़ाई नहीं करने दे रहे थे, जिनको स्कॉलरशिप मिल रही थी या जो भी उनका पूरा आ, मतलब पूरा ग्रेजुएशन तक जो भी पढ़ाई थी स्कूल में, कॉलेजेस में या बाहर भी जिन्हें पढ़ना था उसको पढ़ना मतलब स्टूडेंट को पढ़ने से रोक दिया गया। ठीक है, उन्हें स्कूल और कॉलेजेस से या जो भी ऐसा इंस्टीट्यूट था पढ़ाई का वहाँ से उन्हें निकाल दिया गया। और स्टूडेंट को पुलिस भी क्या करती थी, मारती थी। नेक्स्ट है गवर्नमेंट एम्प्लॉय वर डिसमिस्ड। जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, मीन्स जो गवर्नमेंट में जॉब करते थे, ठीक है, वो अगर नेशनलिस्ट मूवमेंट में भाग लिए थे, पार्टिसिपेट किए थे, उन्हें भी जॉब से निकाल दिया गया। जितने लोग जितने लोग जो गवर्नमेंट जॉब कर रहे थे वो नेशनलिस्ट मूवमेंट में पार्टिसिपेट किए थे, उन सबको जॉब से बाहर निकाल दिया गया।
Singing Vande Mataram banned. Vande Mataram जो सॉन्ग गाया जा रहा था उसे भी बैन कर दिए कि अब से कोई भी वंदे मातरम को सिंग नहीं करेगा। Next, prevention of seditious meeting. British government ने कुछ एक्ट पास किए, जैसे prevention of seditious meeting act. ठीक है, इस एक्ट में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या कहा कि एक साथ कई लोग इकट्ठा हो होंगे, मतलब नहीं होंगे। ठीक है, एक साथ कई लोग इकट्ठा नहीं होंगे। ऐसा क्यों कहें कि अगर एक साथ लोग इकट्ठा होंगे तो क्या करेंगे, मीटिंग करेंगे और नेशनलिस्ट मूवमेंट को और बढ़ावा मिलेगा। इस वजह से ये एक्ट पास किए prevention of seditious meeting act कि कोई भी मीटिंग नहीं कर सकेगा। दूसरा है explosive substances act. Explosive substances act है कि जो भी एक्सप्लोजिव चीज़ें हैं, जैसे आ, मतलब जो भी चीज़ें बन रही हैं, जैसे गन है या पिस्टल है या फिर बॉम्ब वगैरह है, ये सब चीज़ें को बनने से भी रोक दिया गया कि कोई भी इस चीज़ को नहीं बनाएगा, ऐसे एक्सप्लोजिव मटेरियल को नहीं यूज़ करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है न्यूज़पेपर्स एक्ट। न्यूज़पेपर एक्ट में क्या किए कि कोई भी न्यूज़पेपर में गवर्नमेंट के खिलाफ में नहीं लिखेगा, मतलब ऐसा ना लिखे, कोई भी चीज़ ऐसी उसमें प्रिंट ना की जाए, प्रेस ना की जाए जो गवर्नमेंट के खिलाफ हो। ठीक है, अगर ऐसा होगा तो उन्हें अरेस्ट कर लिया जाएगा और जो उनका न्यूज़पेपर है उसे भी बंद करा दिया जाएगा। ठीक है, ये कुछ एक्ट थे जो ब्रिटिश गवर्नमेंट दिए नेशनलिस्ट मूवमेंट को रोकने के लिए। समझ में आया ब्रिटिश गवर्नमेंट कैसे नेशनलिस्ट मूवमेंट को रोकना चाह रही थी? लीडर्स को जेल में भेजकर, लीडर्स को बाहर निकालकर, देश से बाहर निकालकर, और मीटिंग्स को बंद करा दिए, कुछ ऐसे एक्ट ला दिए कि जिससे मीटिंग ना कर सके, न्यूज़पेपर में कुछ गवर्नमेंट के अगेंस्ट में लिख ना सके। ठीक है, ऐसा इसलिए कर रहे थे, न्यूज़पेपर है, काफ़ी एरिया तक जाता है, काफ़ी लोगों तक पहुंचता है, और अगर बंद कर दिए, बैन करा दिए कि कोई भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट में ना लिखी जाए, तो किसी को, मतलब जो लोग दूर हैं उन्हें गवर्नमेंट के बारे में पता नहीं चल पाएगा कि ये लोग कैसे बिहेव कर रहे हैं। ठीक है, समझ में आया? नोट कर लीजिए इसे। नेक्स्ट देखते हैं consequences of the swadeshi movement. Swadeshi movement वो मूवमेंट होने से क्या रिजल्ट आया वो देखते हैं। Resign the partition of Bengal. जो बंगाल का पार्टीशन हो रहा था वो स्वदेशी मूवमेंट की वजह से उसको रद्द कर दिया गया था। ठीक है, रोक दिया गया था।
हिंदू मुस्लिम्स यूनिटी, लेकिन मतलब जब ब्रिटिश ने ऐसे कुछ रिप्रेसिव मेजर्स किए, मीन्स परेशान करने लगे लीडर्स को, हिंदू मुस्लिम को अलग करना चाह रहे थे, वो भी हिंदू मुस्लिम्स की यूनिटी भी बहुत टाइम तक रुक नहीं पाई है। ठीक है, मीन्स बहुत टाइम तक हिंदू और मुस्लिम्स एक साथ, मतलब यूनिटी उनका एक साथ होना वो नहीं रह गया था। Congress split moderate and extremist, और हिंदू मुस्लिम की यूनिटी भी टूट गई। फिर कांग्रेस भी दो ऑपोजिट में, दो ऑपोजिट पार्टी में डिवाइड हो गए, जैसे एक मॉडरेट थे और एक एक्सट्रीमिस्ट में। मॉडरेट कौन थे? जो शांति से पीसफुल तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट से कुछ चीज़ें चाह रहे थे, एक्सेप्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे। और लेकिन एक्सट्रीमिस्ट कैसे थे? एग्रेसिव नेचर में थे, वो डायरेक्ट मतलब उनसे लड़ना चाह रहे थे। ठीक है, और मॉडरेट शांति से उन्हें मनाना चाह रहे थे। ठीक है, नेक्स्ट है British successful in crushing the movement. British successful हुआ किसमें? मूवमेंट को तोड़ने में। जो नेशनलिस्ट मूवमेंट था उसको तोड़ने में सक्सेसफुल हो गया ब्रिटिश ब्रिटिश गवर्नमेंट। और क्यों? क्योंकि जो भी मेन लीडर्स थे, जो नेशनलिस्ट मूवमेंट के मेन लीडर्स थे, उन्हें अरेस्ट कर लिए, तो उसको नेशनलिस्ट मूवमेंट को लीड कर ढंग से लीड नहीं कर पा रहे थे, इस वजह से ब्रिटिश सक्सेसफुल हो गए मूवमेंट को तोड़ने में। ठीक है, क्योंकि लीडर्स को क्या कर लिए? अरेस्ट कर लिए, बहुत से लीडर को अरेस्ट कर लिए, बहुत से लीडर्स को कंट्री से बाहर निकाल दिए। क्या हो गया? इस वजह से नेशनल मूवमेंट क्या कमज़ोर पड़ गया। British was common foe of all Indians, मतलब फर्स्ट टाइम ऐसा था कि जब सारे लोग, मतलब इंडिया में जितने भी लोग थे, किसी भी कास्ट के थे, किसी भी रिलीजन के थे, किसी भी जेंडर के थे, ठीक है, वो चाहे हिंदू हो, मुस्लिम्स हो या किसी भी रिलीजन के थे, किसी भी तरह के लोग थे, सबके एक ही दुश्मन थे, कौन? ब्रिटिश। ठीक है, इंडिया में जितने भी लोग थे सबके दुश्मन कौन थे? ब्रिटिशर्स ही थे। ठीक है, ये पहली बार ऐसा हुआ था। फिर और बहुत से जो लोग थे, जमींदार हो गए या वुमेन्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, ये सब मिल करके स्वदेशी मूवमेंट में, नेशनलिस्ट मूवमेंट में पार्टिसिपेट किए। फिर वो चाहे डायरेक्ट वे में हो या फिर इनडायरेक्टली वे में। ठीक, next, making country economically self reliant. Swadeshi movement से क्या हुआ? कंट्री कैसी बनी? इकोनॉमिकली सेल्फ रिलायंट बनी, मतलब खुद पर डिपेंड हुई।
जैसे Tata iron and steel company open की गई झारखंड में, जिसमें आयरन और स्टील बनता था। उससे क्या हुआ, अब बाहर से जो बाहर से सामान आता था, जो ब्रिटिश के मतलब फॉरेनर से जो भी सामान आते थे, गुड्स आते थे, तो वो यूज़ होना बंद हो गया, क्योंकि अब अपनी ही कंट्री में सारे सामान बनने लगे। कुछ इंडिजिनस का इंडस्ट्रीज़ बन गई, कपड़े की कंपनी बन गई, इंडस्ट्री बन गई, आयरन स्टील की बन गई, या जो भी सामान नॉर्मली यूज़ किए जा रहे थे, ज़्यादातर की इंडस्ट्रीज़ इंडिया में ही बन गई थी। ठीक है, इससे क्या हुआ, इकोनॉमिकली सेल्फ रिलायंट हो गई। मीन्स इकोनॉमिकली मतलब जैसे जो भी पैसों से रिलेटेड है वो इंडिया खुद पर डिपेंड हो गई। ठीक है, खुद ही सामान क्या कर रही है, बना रही है और फिर उसको बेच रही है। ठीक है, मतलब क्या हुआ, पैसे भी ये लगा रहे हैं सामान बनाने में, तो पैसे किन्हें मिल रहे हैं, इंडिया वालों के ही मिल रहे थे। टाटा आयरन स्टील कंपनी कहाँ पर, झारखंड में। प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस भी खोले गए। जैसे स्टूडेंट्स को जो गवर्नमेंट स्कूल थे ब्रिटिश गवर्नमेंट में, जब ब्रिटिश का रूल था तो उस ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बहुत से स्कूल्स कॉलेजेस ओपन किए, उसमें स्टूडेंट्स को बाहर निकाल दिया गया, अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पा रहे थे। फिर इस स्वदेशी मूवमेंट में क्या हुआ, बहुत से लोग ने कुछ प्राइवेट स्कूल्स ओपन किए, कुछ कॉलेजेस ओपन किए जिसमें स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई कर सकते थे। ठीक है, प्राइवेट स्कूल और कॉलेजेस में कौन मैनेज कर रहा था उसे, जो इंडिया के लोग थे वही मैनेज कर रहे थे। बहुत से प्राइवेट बैंक भी खोले गए। समझ में आया स्वदेशी मूवमेंट में कि क्या रिजल्ट आया। स्वदेशी मूवमेंट का ही मतलब ये था कि हम कोई भी चीज़ें अपने कंट्री के बाहर की चीज़ें यूज़ ना करें, हम जो भी चीज़ें यूज़ करें वो अपनी कंट्री में ही बनाएं और उसी को यूज़ करें। ठीक है, फॉरेनर गुड्स को बैन कर दें। समझ में आ गया, नोट कर लीजिए इसे। नेक्स्ट है सूरत स्प्लिट ऑफ 1907। सूरत स्प्लिट को देखते हैं जो 1907 में हुआ था। जो कांग्रेस थी वो दो पार्ट में डिवाइड हो गई, एक मतलब दो नेशनलिस्ट के बीच में लड़ाई हुई, संघर्ष हुआ अर्ली नेशनलिस्ट और एजर्टिव नेशनलिस्ट के बीच में। ठीक है, ये दोनों नेशनलिस्ट एक दूसरे के ऑपोजिट में थे, कांग्रेस दो पार्ट में डिवाइड हो गया। ठीक है, बनारस सेशन 1905, बनारस सेशन कब हुआ, 1905 में। Rift between these two sections at Banaras session, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस आया वो कब आया? बनारस सेशन में। बनारस सेशन में मीन्स जो कांग्रेस की, जो कांग्रेस सेशन होता था, आईएनसी का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन होता था, हर साल होता था। तो ये कहाँ हुआ? बनारस में हुआ 1905 में। इस सेशन में ही इन दोनों के बीच में, मीन्स अर्ली नेशनलिस्ट और असर्टिव नेशनलिस्ट के बीच में डिफरेंस आया। कैसे? Some leaders led by Tilak denounced the method. कुछ ऐसे लीडर्स थे जो तिलक के मेथड को डिनाउंस्ड करते थे, मतलब कुछ लीडर्स तिलक की जो मेथड था, मतलब तिलक का जो मेथड था कि कैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट को बताएं या जो पीसफुल तरीके से वो प्रेयर करते थे, उनकी रिक्वेस्ट करते थे, इस चीज़ की बुराई किए। ठीक है, कुछ लीडर्स तिलक जी की बुराई किए। क्या हो गया, दोनों लोग के बीच में आपस में बीच में रिफ्ट हो गया, मीन्स डिफरेंस आने लगा, ऑपोजिशन में हो गए। क्योंकि जो अर्ली नेशनलिस्ट के लोग थे वो कैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट का कुछ चीज़ों में साथ भी दे देते थे, ठीक है, और वो ये चाहते थे कि पीसफुल तरीके से ही हम इन्हें मनाएं, ठीक है, और ब्रिटिश गवर्नमेंट पर जो उनका लॉ था या जो उनके फेयर प्ले थे, जो उनका रोल था, उस पर बिलीव भी करते थे, उस पर विश्वास भी करते थे। Assertive national wanted to spread Swadeshi and boycott outside the Bengal while early nationalist not wanted. Assert, assertive nationalist क्या चाहते थे कि स्वदेशी मूवमेंट को, बॉयकॉट को बंगाल के बाहर भी स्प्रेड किया जाए, बंगाल के बाहर भी स्वदेशी मूवमेंट और बॉयकॉट को स्प्रेड किया जाए, वहाँ भी उसका प्रचार किया जाए, ठीक है। लेकिन अर्ली नेशनलिस्ट के लोग इस चीज़ को नहीं चाहते थे, ठीक है। अर्ली नेशनलिस्ट असर्टिव नेशनलिस्ट के अगेंस्ट में गए कि ये चीज़ ना हो, मतलब बंगाल के बाहर स्वदेशी मूवमेंट और बॉयकॉट का स्प्रेड ना हो, ठीक है। ये भी एक रीज़न है जिसमें दोनों लोग अपोजिट में हो गए। Assertive nationalist form government services, law courts, legislative council within boycott, while early nationalist opposed. Assertive nationalist चाहते थे कि हम जैसे बॉयकॉट है, बॉयकॉट क्या हो रहा है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट की जो भी चीज़ें हम उसे बॉयकॉट कर दें, उसे छोड़ दें, ठीक है। तो इसके साथ हम गवर्नमेंट सर्विसेज भी बनाएं, हमें गवर्नमेंट सर्विसेज भी बनानी चाहिए, लॉ कोर्ट्स भी बनाने चाहिए, मतलब कोर्ट कोर्ट्स जहाँ पर जस्टिस हो, न्याय मिले, लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाएं, सभा बनाएं।
ठीक है, ये असर्टिव नेशनलिस्ट की थिंकिंग थी, लेकिन अर्ली नेशनलिस्ट इसका ऑपोजिशन कर रहे थे। ये कह रहे थे कि ऐसा बॉयकॉट स्प्रेड ना हो, बॉयकॉट स्प्रेड ना हो और ये government services, law courts, law courts, legislative assembly, ये सब चीज़ें ना बने। ठीक है, ये अर्ली नेशनलिस्ट इसके असर्टिव नेशनलिस्ट की थिंकिंग पर ऑपोजिट थे, ऑपोजिशन कर रहे थे। मतलब ये है कि असर्टिव नेशनलिस्ट का जो मतलब विचार था वो और अर्ली नेशनलिस्ट के विचार से बहुत ही डिफरेंट था, बहुत ज़्यादा डिफरेंट था। इस वजह से इन दोनों के बीच में क्या हुई, क्लिफ्ट हुई, इन दोनों के बीच में संघर्ष हुआ। ठीक है, समझ में आया? नोट करिए इसे। नेक्स्ट है कलकत्ता सेशन 1906 में। कलकत्ता सेशन कब हुआ? 1906 में। Both groups voted own candidates. दोनों ग्रुप के लोग मीन्स जो अर्ली नेशनलिस्ट के लोग थे वो और असर्टिव नेशनलिस्ट के लोग थे वो, ये दोनों अपना कैंडिडेट, अपने कैंडिडेट को प्रेसिडेंट बनाना चाह रहे थे और अपने अपने कैंडिडेट को वोट किए हैं। ठीक है, मीन्स अर्ली नेशनलिस्ट के लोग वो अपने कैंडिडेट को वोट किए हैं प्रेसिडेंट बनाने के लिए कांग्रेस का, और असर्टिव नेशनलिस्ट के लोग अपने कैंडिडेट को वोट किए हैं कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनाने के लिए। ठीक है, जिसके बाद कुछ कॉम्प्रोमाइजेशन हुआ, मीन्स समझौता किया गया और दादा भाई नौरोजी को प्रेसिडेंट बना दिया गया कांग्रेस का। ठीक है, आईएनसी का, कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बना दिया गया किन्हें? दादा भाई नौरोजी को। फिर है assertive nationalist succeeded in Swadeshi boycott and national education. Assertive nationalist success हो गए किस चीज़ में? स्वदेशी बॉयकॉट और नेशनल एजुकेशन को स्प्रेड करने में, उसको, उस रिजोल्यूशन को पास करने में। ठीक है, मीन स्वदेशी को भी और बढ़ा सकते हैं, बॉयकॉट को भी, और नेशनल एजुकेशन मीन्स जो एजुकेशन नेशन में होनी चाहिए उसका और बढ़ावा दिया गया। ठीक है, इस चीज़ में असर्टिव नेशनलिस्ट सक्सेस हो गए, लेकिन moderates did not accept it. लेकिन जो मॉडरेट नेशनलिस्ट थे, जो अर्ली नेशनलिस्ट के लोग थे, वो इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। ठीक है, ये कलकत्ता सेशन में हुआ 1906 में। समझ में आया? नोट करिए। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है सूरत सेशन 1907। 1907 में सूरत सेशन जो हुआ, यहाँ पर पूरी तरह से असर्टिव नेशनलिस्ट और मॉडरेट नेशनलिस्ट अलग हो गए थे, स्प्लिट हो गए थे। ठीक है, देखिए असर्टिव नेशनलिस्ट को एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट भी कहते हैं। ठीक है, असर्टिव नेशनलिस्ट को एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट भी कहते हैं और मॉडरेट नेशनलिस्ट को अर्ली नेशनलिस्ट भी कहते हैं। ठीक है, मीन्स कंफ्यूज मत होइएगा, कहीं पर असर्टिव लिखा है, कहीं पर एक्सट्रीमिस्ट या कहीं पर मॉडरेट अर्ली लिखा हुआ है। ठीक है, एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट और असर्टिव नेशनलिस्ट दोनों एक है और मॉडरेट नेशनलिस्ट और अर्ली नेशनलिस्ट ये दोनों एक है। Assertive nationalist Lala Lajpat Rai assertive nationalist चाहते थे कि प्रेसिडेंट कौन बने। जब सूरत सेशन हुआ 1907 में, तब असर्टिव नेशनलिस्ट चाहते थे कि लाला लाजपत राय क्या बने, प्रेसिडेंट बने। ठीक है, ये असर्टिव नेशनलिस्ट चाहते थे। मॉडरेट नेशनलिस्ट क्या चाहते थे कि रास, रास बिहारी घोष बने, रस बिहारी घोष बने प्रेसिडेंट कांग्रेस का। ठीक है, फिर क्या हुआ, लाला लाजपत राय नहीं बन पाए और बना कौन, प्रेसिडेंट रस बिहारी घोष। ठीक है, प्रेसिडेंट कौन बनाए गए फिर, रास बिहारी घोष को प्रेसिडेंट बना दिया गया। प्रेसिडेंट किसका बनाया जा रहा है, आईएनसी का, इंटरने इंडियन नेशनल कांग्रेस का। Moderate nationalist repudiate the resolution on boycott Swadeshi and national education. Moderate national ये नेशनलिस्ट ये चाह रहे थे कि जो रिजोल्यूशन पास किया गया है बॉयकॉट स्वदेशी और नेशनल एजुकेशन के लिए 1906 में, 1906 में जो कलकत्ता सेशन में बॉयकॉट स्वदेशी और नेशनलिस्ट नेशनल एजुकेशन के रिजोल्यूशन को जो पास किया गया है, उसको कहा गया है कि हाँ इसको स्प्रेड किया जाए, उसे बंद किया जाए। ठीक है, ये मॉडरेट नेशनलिस्ट चाह रहे थे। तभी नेशनलिस्ट मॉडरेट नेशनलिस्ट और एजर्टिव नेशनलिस्ट के बीच में बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा इन दोनों के बीच में संघर्ष हो गया, बहुत ज़्यादा विरोध में हो गए एक दूसरे के। इस वजह से इस सूरत सेशन को सस्पेंड किया गया है। ठीक है, Moderates held separate convention excluding extremist. Moderates ने अलग ही सेपरेट कन्वेंशन बना ली, मीन्स सेपरेट मीटिंग कर ली, लेकिन एक्सट्रीमिस्ट को, एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट को बाहर कर दिया गया। ठीक है, मतलब एक मीटिंग की गई जिसमें सिर्फ मॉडरेट नेशनलिस्ट के लोग ही थे, उसमें एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट को बाहर कर दिया गया। Tilak and his followers outside the INC till 1905, 1915। Tilak और जो उनके फॉलोअर्स थे उनसे वो सब बाहर थे, किससे, इंडियन नेशनल कांग्रेस से, इस पार्टी से, मीन्स इस, इस कांग्रेस से क्या थे, अलग थे। कब तक, 1915 तक। समझ में आ गया ये क्या था, सूरत सेशन 1907 मीन्स जो मेन स्प्लिट हुआ वो कब हुआ? सूरत सेशन में। बनारस सेशन में भी इन दोनों मतलब एजर्टिव नेशनलिस्ट और मॉडरेट नेशनलिस्ट एक दूसरे के अगेंस्ट में थे, ऑपोजिशन में थे। कलकत्ता सेशन में भी एक दूसरे के ऑपोजिशन में थे, लेकिन जब सूरत सेशन हुआ तब बहुत ज़्यादा ऑपोजिट में हो गए थे, बहुत ज़्यादा विरोध एक दूसरे का करने लगे थे, जिससे कांग्रेस को मतलब कांग्रेस दो पार्ट में स्प्लिट हो गई, टूट गई, एक मॉडरेट नेशनलिस्ट में और एक एजर्टिव नेशनलिस्ट में। समझ में आया? नोट कर लीजिए इसे। नेक्स्ट है consequences of the Surat split. Surat split हुआ 1907 में, उसके उसका रिजल्ट क्या निकला सूरत स्प्लिट का, ये देखते हैं। सबसे मतलब सूरत स्प्लिट में क्या हुआ, नेशनलिस्ट कांग्रेस दो पार्ट में डिवाइड हो गया और जो दोनों पार्ट डिवाइड हुआ वो एक दूसरे के अगेंस्ट में थे, जिससे किन्हें फ़ायदा मिला? ब्रिटिशर्स को, ब्रिटिश गवर्नमेंट को फ़ायदा हुआ। कैसे? वो ये चाहते थे, वो ये सोच रहे थे कि अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट का साथ देगी, एजर्टिव नेशनलिस्ट का अगर वो साथ देगी तो उन्हीं के अगेंस्ट में होगी, ब्रिटिश गवर्नमेंट के ही अगेंस्ट में चली जाएगी, क्योंकि उसी के अगेंस्ट में और किस तरीके से एग्रेसिव मेथड से वो ब्रिटिश गवर्नमेंट का विरोध कर रहे हैं, ठीक है। और अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट मॉडरेट नेशनलिस्ट का साथ देगी तो मॉडरेट नेशनलिस्ट पीसफुल तरीके से, एक शांत तरीके से ही कैसे उन्हें आ, मतलब जो उनकी प्रॉब्लम है वो बता रहे हैं और उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं किसी भी चीज़ के लिए। इस वजह से ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या किए, एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट को दबाने की कोशिश किए और मॉडरेट नेशनलिस्ट को एक्सेप्ट करने की, ठीक है, अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश किए, ठीक है। क्या नतीजा निक-, नतीजा निकला सूरत स्प्लिट का? Government attracts the moderates. British government क्या कर ली, मॉडरेट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर ली। मतलब कैसे कर ली कि मॉडरेट्स का साथ देने लगे, मॉडरेट्स की हेल्प कर रहे हैं एक्सट्रीमिस्ट को दबाने में, ठीक है। Extremist were suppressed means extremist को दबा दिया गया, उनको मतलब जो उनकी आवाज़ थी इन नेशनल मूवमेंट के लिए उसको बंद करा दिया गया, उसे दबा दिया गया। फिर है Tilak an important extremist leader send to Mandalay Burma, ठीक है।
तिलक जो थे वो एक्सट्रीमिस्ट लीडर के सबसे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट लीडर थे, मेन लीडर थे। उन अब ये चाह ये जान रहे थे कि इम्पोर्टेंट लीडर है एक्सट्रीमिस्ट लीडर के, मतलब एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट के मेन लीडर हैं। अगर हम इन्हें ही बाहर कर दें, अगर हम इन्हें जेल में भेज दें या इन्हें कंट्री से बाहर निकाल दें तो नेशनलिस्ट मूवमेंट अपने आप कम हो जाएगा, काफ़ी कम हो जाएगा, कि मेन लीड मेन लीडर यही थे, यही लीड कर रहे थे। इस वजह से इन्हें मैंडले में भेज दिया गया। मैंडले कहाँ पर है? बर्मा में, जो प्रेजेंट में क्या है, म्यांमार है। ठीक है, यहाँ पर इन्हें भेज दिया गया और छः साल के लिए इन्हें जेल में रखा गया। ठीक है, छः साल के लिए इन्हें जेल में रखा गया। कहाँ पर? मैंडले में, जो बर्मा में है। मीन्स बर्मा का नया नाम क्या है प्रेजेंट में? म्यांमार है। समझ में आया इतना? Next, between 1907 and 1911 five laws enforced. जो पांच लॉ दिए थे किसने? ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, कि जो एक्सप्लोजिव चीज़ें हैं उसको नहीं बना सकेंगे, मीटिंग नहीं कर सकेंगे, न्यूज़पेपर में गवर्नमेंट के अगेंस्ट में नहीं लिख सकेंगे। और भी दो लॉ थे ये सब, जैसे क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट था, ये सब चीज़ को भी क्या कर दिए, और ज़्यादा बढ़ावा दिए। कब? 1907 से 1911 में, क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट ये चाहती थी कि किसी भी तरह ये जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर हैं वो क्या हो जाएं, शांत हो जाएं, मीन्स ये गवर्नमेंट के अगेंस्ट में ना जाए। क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट लीडर जो थे वो एक मतलब लड़ाई झगड़े पर मतलब संघर्ष करके उनका अगेंस्ट करना चाह रहे थे, किसी भी तरीके से वो ब्रिटिश गवर्नमेंट को हटाना चाह रहे थे। लेकिन मॉडरेट नेशनलिस्ट जो थे वो बहुत ज़्यादा विरोध नहीं कर रहे थे। ठीक, तो 1907 और 1911 में, 1907 और 11 में पांच लॉ जो थे उन्हें और ज़्यादा बढ़ावा दिया गया। After 1908 nationalist movement declined. 1908 के बाद नेशनलिस्ट मूवमेंट बहुत कम हो गया। ठीक है, जो नेशनलिस्ट मूवमेंट की भावना थी लोगों के अंदर, नेशनलिस्ट नेशनलिज्म की जो भावना थी अंदर, फीलिंग्स थी, वो क्या हो गई, बहुत कम हो गई। नेशनलिस्ट मूवमेंट धीरे धीरे ख़त्म होने लगा। कब? 1908 के बाद में। ठीक है, समझ में आ गया क्यों? क्योंकि मॉडरेट नेशनलिस्ट और एक्सट्रीमिस्ट नेशनलिस्ट अलग अलग हो गए। एक्सट्रीमिस्ट को जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन्हें दबा दी, मॉडरेट ने भी उनका साथ दिया, क्योंकि मॉडरेट भी चाहते थे कि एक्सट्रीमिस्ट को दबाना और ब्रिटिश गवर्नमेंट भी ये चाहती थी। ठीक है, समझ में आ गया इतना, नोट कर लीजिए।
Chapter four partition of Bengal complete हो गया। नेक्स्ट लेक्चर में हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you for watching this lecture.